हम पूँछियू है कर चुके हैं कि फर्मूलादco सब्सक्रणे स法्मॉला जो हैं हमारे पास Coun helped me मद्ञे हैं, गए कुछ एग्जैंफ़ देख लेते हैं जैसे हमारे पास यहाँं कि इए क्जैंपल है हमने एकुल प्रूफ पर नहारी साइन इंवर्स on साइन इनवर्स आफ 3 बाइ 5 प्लस साइन इनवर्स आफ 8 बाइ 17 इस इकुल्स टू साइन इनवर्स आफ 77 बाइ 85 ठीक है यह हमने प्रूफ करना है तो अब इसको हम प्रूफ कैसे करेंगे हमने अभी रिसर्टली फार्मूल डिसकस किये थे तो वहाँ आपको नज़र आया होगा कि साइन इनवर्स आफ ए प्लस साइन इनवर्स आफ बी वो फार्मूला जो है हम उसी फार्मूला को यूज करेंगे तो यह लेफ्ट साइड इकुल्स टू आजेगी राइट साइड के तो फार्मूले लिखेंगे as sin inverse of a plus sin inverse of b देख सकते हैं क्योंकि यह इसी तरह का फार्मूला बंड़ा है प्लस का है तो प्लस वाला फार्मूला लिखेंगे sin inverse a into 1-b square plus b into 1-a square ठीक है यह हमारे पास फार्मूला है तो इसमें just हमने put क्या करना है कि यहां sin inverse के साथ जो कुछ है यह a है और यह क्या है b है तो यहां इस फार्मूला में वो values put कर देंगे ठीक है तो put a is equals to 3 by 5 बलके इसकी left side लेके लेते हैं ठीक है इसी तरह कर लेते है values just put कर लेते है put 3 by 5 and b is equals to 8 by 17 कहां put करेंगे फार्मूला में तो इस फार्मूला हमारे पास क्या बन जाएगा sin inverse of 3 by 5 plus sin inverse of 8 by 17 is equals to sin inverse of a a की value है 3 by 5 1 minus b square तो b की value है हमारे पास 8 by 17 ठीक है और 8 by 17 का अगर स्केर भी ले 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 तो 64 divided by 289 plus b की value है 8 by 17 1 minus a square तो a की value है 3 by 5 तो ये 9 by क्या आएगा 25 आजएगा अब इनको just simplify करना है sin inverse of ये as it is आएगे sin inverse of a plus sin inverse of ये ले लेट से भी है sin inverse of 3 by 5 289 289 minus 64 square root plus 8 by 17 25 तो LCM से 25 minus 9 आजेगा अच्छा फिर next जी sin inverse of 3 by 5 sin inverse of 3 by 5 plus sin inverse of plus sin inverse of 8 by 17 8 by 17 is equals to sin inverse of simplification के बाद देख लेते हैं क्या आएगा 3 by 5 3 by 5 multiply by 289 minus 64 तो 289 by 64 ये आएगा हमारे पास 225 225 sorry 225 divided by 225 divided by 289 289 and plus 8 by 17 plus 8 by 17 sorry और यहाँ पर जी हमारे पास आएगा ये देख सकते हैं 16 by 25 आएगा 16 by 25 आएगा sin inverse of 3 by 5 plus sin inverse of 8 by 17 is equals to sin inverse of 3 by 5 multiply 25 का सके रूट हमारे पास equal होता है 15 के और 289 का सकेर equal हाएगा 17 के plus 8 by 17 16 का सकेर हाएगा 4 और 25 का आजाएगा 5 ठीक है so sin inverse of 3 by 5 plus sin inverse of 8 by 17 sin inverse of 3 आप देख सकते हैं 1 5 3 ये आजेगा हमारे पास ठीक है 3 आजेगा तो 3 3 3 9 by 17 9 by 17 and plus यहाँ से जी हमारे पास आजेगा 8 4 32 divided by 7 5 0 85 दुबारा से ही LCM लेंगे sin inverse of 3 by 5 plus sin inverse of 8 by 17 sin inverse of तो 17 और 85 को जो LCM है वो 85 आएगा 85 को 17 पर डिवाइड करें तो हमारे पास 5 आएगा 5 9 0 45 85 को 85 से डिवाइड कर आजेगा 1 1 को 32 के साथ multiply करो तो यही आजेगा साइन इन्वर्स आजेगा 45 प्लस 32 sin inverse of 77 की को लाएगा divided by क्याएगा 85 तो यही हमने प्रूफ करना था कि sin 3 by 5 plus sin inverse of 3 by 5 plus sin inverse of 8 by 17 is equal to sin inverse of 77 by 5 तो आप यहां से देख भी सकते हैं यह हमारे पास example थी तो इस तरह से जिस तरह की question आएगे आपके पास तो उसमें simple आपने क्या करना है जो फार्मूला है वो आपने put करना है और put करने के बाद उसका जो answer है वो आपने find कर लेने ठीक हो गया अच्छा इसमें कुछ question थोड़ी से change भी आ सकते हैं मैं उसमें से एक example आपको समझा भी देता हूँ example है example number two ये थोड़ा सा formula के बाद भी जो question है ना वो right side equal नहीं ला के देता आपको जैसे अभी previous example में आपने देखा कि जब मैंने formula apply किया तो exactly उसने हमें right side दे दे लेकर कुछ ऐसे question भी होते हैं कि जब आप उस पे left side की जो value है वो formula के थूँ आप find करते हैं तो right side की equal नहीं आती तो हम वो देखेंगे इस lecture में तो question जो है हमारे पास example जो है वो sign inverse of 5 by 13 plus sign inverse of 7 by 25 is equals to cause inverse of 253 divided by 325 के equal हमने proof करना है तो ये next video में हम इंशाले इसको प्रूव करेंगे अपना बहुत सारा ख्याल लखेगा अल्ला हाफिस